है गाइस अभी सुबह के बज रहें दस स्टार्ट करते हमारा आज का दिन आज का व्लोग खाने का बुलावा आचुका है और मैं जा रहा हूं अभी खाना खाने के लिए अगर आपने अभी तक नहीं खाये तो प्लीज खाना खालीजिये मिलते हैं थोड़ी देर में तो ठीक क्या है कि पार्किंग में हमेशा की तरह आज भी कोई प्लांनी है कि कहां जाना है कैसे क्या करना है कैसा करhead का बने रहीं और मैं नहीं निखल रहा हूं काईछ़् पार्किंग के लिए बाइ झाल झाल हमको जाना तक कहीं हमारा प्लान रहुता थोड़ा लंबा जानेगा लेकिन हुआ ऐसा की गाड़े होगी पंचत और हुआ भी नहीं थी इसमें पूरा बैठ गयाता टायर कल शायद कुछ उसमें कील भी लगी दिए अभी हम लोग आए हैं सुआ लेक में यहां बैठे हैं काफ अब हम लोग जा रहे हैं एक ऐसी जगह जहां आपको मिलेगा पहाड़ी खाना एकदम अगर आप पित्वरगड आगे पहाड़ी खाना खाना चाहते हो तो आप यहां आ सकते हो बेशक तो ठीक है गाइस अब मैं मिलता हूं आपको जगह पे उस होटल पे यह रेस्टरेंट पढ़ता है आपका नैनी पातल रोड में और कभी भी आप आओ और आप यहां आओ आओ आपको अच्छा लगेगा आप यहां खाना खाओ आपको पूरा पहाड़ी खाना मिलेगा अब देखते हैं आज क्या क्या बनाए जरूरी नहीं है कि डेली ओ पहाड़ी खाना बनाते लेकिन ऐसा होता है कि उनके खाने में कोई ने कोई एक चीज पहाड़ी होती है तो देखते हैं आज उन्होंने क्या पहाड़ी कुछ बनाया है तो अगर नहीं भी बनाया तो भी आप देख लिजें खाना बहुत अच्छा बनाते हैं और सबसे अच्छी बात है कि वहां आई ओडर किये जैसे हमारी चाहे आती है तो चाहे पीते हैं फिर मैं उसके बाद आपको खाना दिखाता हूं गाइज हुआ झाओको कि अल्पर दमय माद बन को बनाला हु करे कर दो Ste तो गाइज अब वक्त हो गया चाय पीने का और हम्ती रें चाय मुझा घंखना हो था ती अब का खा Transport अ दिख से अर्था यह 초pace और मैं का tell यह्रों कि अब क्षा साधा और कि मैं घर खाना का रहता है छेता है पर अलकाफुलका खाता हूं कि बहुत ही अच्छा बहुत ही स्वाधिस क्या श्काना यहां पर बनता है और एक बार आपको भी जरूर यहां पर आना चाहिए मैं दिखाता हूँ आज खाने में क्या बनाए है तो यह देखे गाइज यह है जोली और बांकी तो नॉर्मल डाल चांवल सब्जी यह सब है आज कुछ ऐसा बनाया नहीं है मैं दिखानी पाऊंगा खाली एक करते हैं यह तो पहन के आया हैं तो जल्द जल्दी घर चलते हैं तो ठीक है मैं मिलता हूँ आपको घर बर यह ँ किन dat एक करताओं आपको कर लेए काई आज प्रॉब्लम यह हुई कि जब मैं पार्किंग में गया तो सबसे पहली प्रॉब्लम मेरे साथ यह हुई कि जिस मोबाइल से मैं अभी रिकॉर्ड कर रहा हूं यह मोबाइल मेरा घर पर ही रह गया और मैं पहुंच गया पार्किंग में नमबर एक नमबर दो, पार्किंग में पहुशने के बाद मैंने देखा कि मेरा टायर पूरी तरह से पेंचर हो चुका है और अभी ऐसी कोई सुविधा मेरे पास भी उपलब्द नहीं थी जिसे मैं उस टायर को ठीक कर सकता था तीसरी प्रॉब्लम ये थी, आज यहां हर्ताल थी बिजली विभाग वालों की, बिजली कर्मचारियों की तो बिजली भी नहीं थी कहीं मैं किसी भी शॉप पे जा रहा था तो सब जगह से यही हो रहा था कि लाइट की प्रॉब्लम है लाइट की प्रॉब्लम है तो काफी दूर इधर उधर करने के बाद मुझे एक जगह मिली जहां मैंने अपना टायर पंचर लगाया और उसी में हमें इतना वक्त हो गया कि हम कहीं और नहीं जा पाए तो इसलिए जो आज मैंने रिकॉर्डिंग डाली है अपनी वो मेरी कल की क्योंद है जो मैं होटल पे गया था वह ने डाला नहीं था विडियो बहुत लंबा हो जाता इस वज़ा से मैंने जो बीता हुआ कल है उसमें मैंने पोस्ट नहीं किया था तो इसलिए मैं आज उसको पोस्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं कहीं जा नहीं पाया तो व्लॉग तो बनाना ज़रूरी था व्लॉग डालना भी ज़रूरी था क्योंकि डेली व्लॉगिंग करनी है तो ठीक है गाइस जैसा भी है आप लोग को शायद पसंद आया होगा तो ठीक है गाइस बबाए टे केर